क्या हुआ अली भैया अरे दीदी आजकल वो बिमारी फैली हुई है ना करोना जो खासने से फैलती है टीवी पर भी दिखा रहे हैं उसके बारे में बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने लेकिन हर खासने वाले व्यक्ति कोरोना से ग्रसित नहीं होता साथ ही ध्यान देने वाली बात ये भी है कि खासते या छीकते समय मुह को ढखलें ठीव अमर भी भैया अच्छा दीदी अब मैं हमेशा खासते या छीकते समय मुह को जरूर ढखलूंगा पर दीदी खासना या छीकना तो समान्य जुकाम में भी होता है कोरोना में सूखी, खासी, बुखार और सांस लेने में परिशानी जैसे लक्षण होते हैं और संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से ये बिमारी फैलती है अगर किसी को ये लक्षण दिखें, तो तुरंत राज्जी हेल्प लाइन या स्वास्त और परिवार कल्यार मंत्राले की हेल्प लाइन पर संपर्क करें साथ ही लक्षणों वाले व्यक्ति उनकी देखभाल कर रहे लोग और स्वास्त कर्मी को मास्क लगाना अनिवारे है जिससे अन्नी व्यक्तियों को संभावे संक्रमर से बचाया जा सके बाकी सभी को मास्क लगाने की आवश्यक्ता नहीं है क्या ये बिमारी सभी को हो सकती है? हाँ, ये बिमारी सभी उम्र के लोगों को हो सकती है परन्तु खास कर ऐसे लोग जो बाहरी देश या शहर की यात्रा से लोटे हैं उनमें ये रोख होने की संभावना ज्यादा है जिन व्यक्ति की आयू साट वर्ष से अधिक हो कोरोनव की जाच और इलाज सरकार द्वारा प्रमार्ण सस्थानों पर की जाती है जिसकी सूची नस्दी की स्वास्ति केंद्र की चिकित्सा अधिकारी के पास मौझीद है संक्रमित लोगों को अस्पताल में दूसरे मरीजों से अलग इचा जाता है संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए हुए लोगों को चिकित साधिकारी की सलह अनुसार घर पर 14 दिन तक अलग रखा जाता है इस तोरान घर के अनिसदस्य और आसपास के लोगों को विना घबराए और सावधानी बरत्ते हुए संक्रमित व्यक्तियों का हौसला बनाए रखना चाहिए साथ ही चिकित साधिकारी की सूचनाओं का पालन करना चाहिए इस बिमारी से बचाव का क्या तरीका है? इस बिमारी से बचाव के लिए कुछ खास बातों का ध्यान रखना जरूरी है जैसे जितना हो सके घर पर रहे सारजनिक स्थल जैसे मेला और भीड़ वाले धार्मिक स्थल में जाने से बचे लोगों के निकट संपर्ग से बचे और कम से कम एक मीटर की दूरी बनाए रखे बाहर से लोटने पर खासने, छीकने, किसी जगह को छूने, खाना खाने से पहले और सौच के बाद दियमित रूप से साबुन और पानी से हाथों को धोए स्वास्ते कर्मियों द्वारा बताये गए सही तरीके से हाथ धोने से संक्रमन्ट से बचाव होगा हाथों को 40 सेकिंड तक धोना चाहिए खासने और छीकने पर मूँ और नाग को रुमाल से ढखे अच्छा होगा कि आप अपनी मुड़ी हुई कोहनी में खासे या चीके अपने हाथों में नहीं सार्वजनिक स्थानों पर ना धूके या चिलाई नहीं और बार बार अपनी आखनाक और मूँ को ना चुए सावधान और सतर करें कोरोना से बचे